खिले खिले पोहे बनाना हुआ कितना आसान एक एक पोहे खिले खिले मिलेंगे एकदम पर्फेंट पच्चो को लंच में या हस्प्रेंड को ब्रेकफास्ट में पैक करके भी दे सकते हैं तो हर किसी को पसंद होता है खास तोर से महाराष्टा में जाईए आप देखते हैं हर घर में पोहा सर्दी में तो खास तोर से डेली पोहा बनता है सुबर टाइम भी बजता है भागम भाग होता है फटा फटा आप बना सकते हैं खिले खिले पोहे जो इस तरीके तो मिलेगा ही मिलेगा और खिले खिले इस तरीके से लुक भी मिलेगा जो एक हर इस्पून में आपको अलग स्वाद मिलेगा क्योंकि इसके अंदर बहुत से फ्लेवर है सबसे पहले पोहा लेंगे पोहे को एक बर्तन में डालेंगे इसके अंदर पानी डालेंगे क्योंकि पोहे के अंदर बहुत जादर डैस्ट होता है हलके हाथों से इसे मस लेंगे ताकि इसके अंदर की गंदगी निकल जाए दो से तिन पानी इसे हम धोलेंगे और इस तरीके से पानी को हम छांग लेंगे और इसके उपर पोहे को डाल देंगे जिसे एक्स्ट्रा पानी निकल जाए पानी निकलने के साथ एक यहां पर ट्रिक होता है जो पोहा खिले-खिले हो तो एक चमच हम चीनी लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे पोहा जब हम बना तो एकदम चिपके खिले-ख यह फ्रेंड्स मेरे घर का पोहा है आपके पास अगर का मार्केट वाले हो तो कोई सा भी पोहा आप ले लेजिए लेकिन बनाने का सेम प्रोसेस यही होगा तो इस तरीके से जब हम मिक्स करेंगे ना तो पोह एकदम खिल के आएंगे तो एक चमत चीनी आप बनाने से पहले कर दीजीगा पानी भी निकल रहा है और पोहा चिपकीगा नहीं तो इसे हम छोड़ देते हैं पाच मिनट के लिए नेक्स्ट इश्टेप देखते हैं से पहले गैस पे कढ़ाई रखेंगे कढ़ाई अच्छे से गरम हो जाए तो दो चम्मक सरसो तेल ले लेंगे तेल यहां करें आपको इसा मेल देए अच्छे से गरम हो जाए तो हम कप मूम फल रीखकी सबक्शाका हम तो मिंडियम टू लो के फिले में रोष्ट करेंगे 3-4 मिनट में अच्छे से रोश्ट हो गया है कि इसे हम साइड में पैल करकर निकाल लेते हैं उसी तेल में ले लेंगे हम सरसो, चमत सौफ, चमत जीरा, तीनों का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, उसी के साथ ले लेंगे कड़ी पत्ते, पोहा है तो कड़ी पत्ता तो जरूर पड़ेगा, और इसे अच्छे से चटका लेते हैं, तो मेडियम साइज के प्याच को हम के से हमने काट लिया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मटर है, फिरोजर मटर है, आपके पास जो मटर है तो डालिये, मटर नहीं तो इसकीप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने एक गाजर को टुकड़ों में काट लिया है, तो डालिये गा, नहीं तो गाजर भी स्कीप कर सकते हैं कोई दिकत नहीं लेकिन एक बार अच्छा टेश्ट आता है बच्चे सब्जी कुछ नहीं खाते तो यही बहाना होता है कि पोहें के अंदर बच्चों को खिला सकते हैं कुछ सुखे मसाले एक चमच हल्दी पाउडर से कम रेट चिली पाउडर क्यूंकि हमने हरे मिर्च भी काट रखे हैं चमच से कम गरम मसाले आप चमच आमचूर पाउडर या नीबू का रस ले लेगी अरे मसालों को अच्छे से करेंगे मिक्स कि इतनी अच्छी खुद्वू आने लगी इसमें बहुत ज्यादे मसाले नहीं पड़ते हैं इसी से बहुत अच्छा टेश्ट आ जाएगा पोहे देख सकते हैं चीनी डालने से कितने खिले-खिले पोहे हैं एक भी पोहा चिपका हुआ नहीं है एक खिला हुआ है मेरा घर क पोहा है बारीक वाले पोहे जो होते हैं फिर भी एकदम खिले-खिले हैं तो अगर चीणी डालेंगे आप भी तो आपके भी पोहे एकदम खिले-खिले बेटरीन बनेंगे टेस्त हो गाही देखने में भी एकदम पर अक्याने का सीजन आ गया है पोहा किसी को पसंद होता है जट पट बन भी जाते के अंदर ले लेंगे नमक काला नमक को करेंगे अच्छे से मिक्स कि के साथ मॉंफली की गिरी को भी डाल देंगे अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स पोहा जब रेडी हो जाए तो फ्रेस कटा हुआ धनिया पत्ता ले लेंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे देखे लाजबाग दिख रहा है न तो इसी तरीके से आपके भी पोहे अपची तो पोहा हो तो हो गया है रेडी फटा फट गैस का फ्लेम करते हैं बन और एक सर्विंग बोल में हम फटा फट निकालते हैं गर्मा गर्म सुबह का हो ब्रेक फास्ट और कुछ हलका फुलका हेल्दी खाना है ये रेस्पी बिल्कुल आप ही के लिए है जो पर्फेक्ट लुक और पर्फेक्ट टेस्ट भिलेगा आपको फैमली में अगर किसी को पोहा पसंद नहीं है अगर इस तरीके से बनाएंगे तो पूरी फै संद आता है तो ये वीडियो देखने के बाद सभी को पोहा खाना पसंद होगा तो मेरे चैनल पर अगर नए है तो प्लीज सस्क्राइब करिए शेयर करिए लाइक करिए ऐसी मज़दार रेस्पी के साथ आपसे मिलती रहूंगे तब तक के लिए बाई बाई